हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Comic World 2.0 पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं Surendra Mohan Pathak का नॉवेल Reporter Ki hatya. Chapter one. Tommy Morgan ने बड़ी सावधानी से खिड़की में से सिर निकालकर नीचे झांका। एक गोली सनसनाती हुई उसकी कनपटी से छह इंच दूर से गुजर गई और अगले ही क्षण उसकी पीठ के पीछे की दीवार से ढेर सारा प्लास्टर उखड़कर कमरे के फर्श पर आ गिरा। उसने फौरन सिर भीतर खींच लिया और चौखट की आड़ में से नीचे सड़क पर झांका। नीचे पुलिस के सिपाहियों की गिनती बढ़ती ही जा रही थी। रह रहकर फ्लाइंग स्क्वाड का सायरन सड़क पर गूंज उठता था। पुलिस के सिपाही जीपों के और सामने वाली इमारतों के बाहरी बरामदों के खंभों के पीछे छिपे हुए अगले आदेश की प्रतीक्षा कर रहे थे। सबके सब हथियार बंद थे। एक एक को भून कर रख दूँगा। टॉमी बैंक के चौकीदार से छीनी हुई राइफल के हत्थे को थपथपाता हुआ विषैले स्वर से बुदबुदाया। टॉमी मॉर्गन, नीचे से पुलिस इंस्पेक्टर चिल्लाया, तुम बच नहीं सकते, तुम हर तरफ से घिरे हुए हो। अच्छा यही है कि तुम समर्पण कर दो, बैंक की इमारत में से फौरन बाहर निकल आओ। यहाँ आकर ले जाओ बेटा इंस्पेक्टर, टॉमी दहाड़ा और उसने राइफल की नाल खिड़की में से निकालकर इंस्पेक्टर की ओर फायर झोंक दिया। इंस्पेक्टर बाल बाल बचा। नीचे बैंक के आसपास रहने वाले लोगों की भीड़ बढ़ती जा रही थी। आप लोग बैंक की इमारत से दूर दूर ही रहें। टॉमी मॉर्गन किसी को भी गोली मार देने से नहीं हिचकेगा, इंस्पेक्टर बोला। टॉमी का दिमाग बड़ी तेजी से निकल भागने की कोई तरकीब सोच रहा था, लेकिन वर्तमान स्थिति में उसे यह असंभव लग रहा था। वह जानता था इंस्पेक्टर ने झूठ नहीं कहा था। बैंक की इमारत सच ही हर ओर से पुलिस ने घेर रखी थी। बैंक का मुख्य द्वार उसने भीतर से बंद कर रखा था और बैंक के दोनों चौकीदारों को वो पहले ही शूट कर चुका था, लेकिन उसके बैंक के स्ट्रांग रूम तक पहुँचने से पहले ही जाने कैसे पुलिस वहाँ पहुँच गई थी। और अब स्थिति ये थी कि वह चूहे की तरह बैंक की इमारत की चौथी मंजिल पर फंसा हुआ था। जिंदा पुलिस के हाथ नहीं आऊंगा, वह फिर बड़बड़ाया। उसी समय नीचे बेहद तीव्र प्रकाश वाली एक सर्च लाइट जल उठी और बैंक की इमारत दिन की तरह जगमगा गई। टॉमी के चेहरे पर सर्च लाइट की भरपूर रोशनी पड़ी। उसकी आंखें चौंधिया गईं। उसने अपनी आंखों को एक हाथ से ढका और एकदम नीचे बैठ गया। कई गोलियां उसके सिर के ऊपर से गुजरती हुई और खिड़की के पल्लों को छेदती हुई कमरे की दीवारों से जा टकराईं। टॉमी ने पूरी सावधानी से राइफल की नाल सर्च लाइट की ओर मोड़ दी और घोड़ा दबा दिया। निशाना चूक गया। टॉमी मॉर्गन, इंस्पेक्टर फिर चिल्लाया, हम जानते हैं तुम कहाँ हो। समर्पण कर दो वरना चूहे की मौत मारे जाओगे। तुम पुलिस के हाथों बच नहीं सकते।
सर्च लाइट के प्रकाश से कमरे की दीवारें जगमगा रही थीं। टॉमी खिड़की के नीचे दुबका बैठा था। वह जरा सा भी सिर उठाता तो कई गोलियाँ खिड़की की ओर दाग दी जाती थीं। गोली द्वारा लकड़ी में हुए एक छेद में आग लगाए वह नीचे झाँक रहा था। उसी समय एक सिपाही बरामदे के खंभे के पीछे से निकलकर सड़क पर आया और उसने पूरी शक्ति के साथ एक गोला से खिड़की की ओर उछाल मारा। गोला कमरे की दीवार के साथ टकराया और फट गया। कमरे के गहरे रंग का, कमरे में गहरे रंग का धुआँ बड़ी तेज़ी से फैलने लगा। विषैले धुएँ का बम, टॉमी बड़बड़ाया। कुछ ही क्षणों में कमरा धुएँ से भर गया। उसके गले और श्वास नलिका में भारी जलन होने लगी और आँखों और नाक में से पानी बहने लगा। टॉमी ने राइफल संभाली और फर्श पर घिसटता हुआ कमरे से बाहर की ओर बढ़ा। वह बुरी तरह खांस रहा था और सांस लेने में भारी कठिनाई का अनुभव कर रहा था। कमरे से बाहर आकर वह उठ खड़ा हुआ। उसने धुएँ से भरे कमरे का द्वार बंद कर दिया और तेज़ी से छत की ओर ले जाने वाली सीढ़ियों की ओर भागा। छत पर पहुंचकर हाफता हुआ लंबी लंबी सांस लेने लगा। विषैली गैस के वातावरण में गुजरे कुछ ही क्षणों ने उसकी हालत खराब कर दी थी। ताज़ी हवा के फेफड़ों में पहुँचते ही वह फिर ताजगी का अनुभव करने लगा। वह मुडेर के पास फर्श पर लेट गया और फिर उसने नीचे सड़क पर झांका। छत की मुडेर पर सर्च लाइट का सीधा प्रकाश नहीं पड़ रहा था। टॉमी ने बड़ी सावधानी से निशाना लगाकर राइफल से फायर कर दिया। सर्च लाइट के परखच्चे उड़ गए और एकदम गहरा अंधकार छा गया। टॉमी को जीवित बच निकलने की क्षीण सी आशा उठी। वह उठ खड़ा हुआ। उसने देखा बगल की बैंक जितनी ही ऊँची इमारत उससे केवल दस फुट दूर थी। उसने आसपास दृष्टि दौड़ाई। छत के एक कोने में कई लंबी लंबी बल्लियाँ रखी थीं। उसने एक मज़बूत सी बल्ली उठाई और उसे दोनों इमारतों के मुंडेरों के बीच में रख दिया। नीचे गली में गहन अंधकार था। स्ट्रीट लैंप पहले ही उसकी गोलियों के शिकार हो चुके थे। नीचे भी भारी शोर मचा हुआ था। टॉमी ने राइफल वहीं छोड़ दी और बल्ली को पकड़कर नीचे लटक गया। इसी प्रकार लटके लटके वह बड़ी सावधानी से दूसरी इमारत की ओर बढ़ने लगा। दोनों इमारतों की पथरीली मुंडेरों पर टिकी बल्ली बुरी तरह हिल रही थी। हर बार यही लगता था कि बल्ली मुंडेर पर से फिसल जाएगी और उसका शरीर इतनी ऊंचाई से नीचे गली की पक्की ज़मीन पर गिरकर चकनाचूर हो जाएगा। लेकिन शायद भाग्य ने अभी उसका साथ नहीं छोड़ा था। टॉमी सुरक्षित दूसरी इमारत की छत पर पहुँच गया। टॉमी ने बल्ली उठा ली और छत के दूसरे सिरे की ओर लपका। बिल्कुल पहले की तरह उसने अगली दोनों इमारतों में बल्ली का पुल सा बना दिया। अगले दस मिनटों में बैंक की इमारत से दूर चौथी इमारत की छत पर था। वहाँ लोगों के शोर की बहुत मध्यम आवाज़ आ रही थी। वह सावधानी से सीढ़ियाँ उतरने लगा। नीचे पहुँचते ही उसे सामने लिफ्ट दिखाई दी। उसने बाकी मंजिलें सीढ़ियों द्वारा तय करने का ख्याल छोड़ दिया और लिफ्ट के कॉल बटन पर उंगली रख दी। सीढ़ियों द्वारा जाने में किसी न किसी की उस पर दृष्टि पड़ जाने की पर्याप्त संभावना थी। लिफ्ट उस मंजिल पर रुक गई। क्षण भर बाद लिफ्ट का द्वार खुला। उसने लिफ्ट में घुसने के लिए कदम बढ़ाया। एकाएक वह ठिठक गया। लिफ्ट में भीतर स्टूल पर ऑपरेटर बैठा था। रात के एक बजे भी लिफ्ट में ऑपरेटर के होने की उसे तनिक भी आशा नहीं थी।
वह केवल एक क्षण के लिए ही ठिठका और फिर लिफ्ट के भीतर घुस गया। ग्राउंड फ्लोर, वह इत्मीनान भरे स्वर से बोला। ऑपरेटर ने संदिग्ध दृष्टि से उसकी ओर देखा और फिर बोला, रात का एक बजा है साहब, मुझे मालूम है। टॉमी स्थिर स्वर से बोला, आप भी हार्डवेयर कंपनियों के मालिकों की मीटिंग में थे? कैसी मीटिंग? हार्डवेयर का धंधा करने वालों की मीटिंग हो रही है। बहुत लोग आ जा रहे हैं, इसलिए मुझे भी अब तक रोका हुआ है। आप इसी इमारत में रहते हैं? हाँ। मैंने आपको पहले कभी देखा नहीं। मैं यहाँ किसी का मेहमान हूँ। किसके मेहमान हैं आप? तुम ज़रूरत से ज़्यादा सवाल पूछ रहे हो बरखुरदार। टॉमी रुक्ष स्वर में बोला, जो तुम्हारा काम है वो करो। ऑपरेटर और संदिग्ध दिखाई देने लगा। उसका ग्राउंड फ्लोर के बटन की ओर बढ़ता हुआ हाथ रुक गया। टॉमी ने कठोर नेत्रों से उसकी ओर देखा। ऑपरेटर के नेत्रों से एकदम भय टपकने लगा। वह एकाएक स्टूल से उठ खड़ा हुआ और लिफ्ट से बाहर की ओर लपका। रुक जाओ, टॉमी दबे स्वर से चिल्लाया और उसने जेब से रिवॉल्वर निकालकर ऑपरेटर की ओर तान दिया। ऑपरेटर एकदम रुक गया। उसका मुँह खुला का खुला रह गया और भय के मारे वह थर थर कांपने लगा। भीतर आओ, टॉमी डपट कर बोला। ऑपरेटर चुपचाप भीतर आ गया। टॉमी ने ग्राउंड फ्लोर का बटन दबा दिया। लिफ्ट का द्वार बंद हो गया और पिंजरा नीचे की ओर सरकने लगा। दीवार की ओर मुँह करो, टॉमी बोला। ऑपरेटर के दीवार की ओर घूमते ही टॉमी ने रिवॉल्वर को नाल से पकड़कर उसका एक भरपूर हाथ उसकी खोपड़ी पर जमा दिया। ऑपरेटर के मुँह से उफ भी नहीं निकली और वह निष्क्रिय होकर लिफ्ट के फर्श पर ढेर हो गया। उसी समय लिफ्ट रुक गई और उसका द्वार खुल गया। टॉमी ऑपरेटर की परवाह किए बिना रिवॉल्वर को हाथ में ही थामे इमारत से बाहर निकल आया। अभी वह लॉबी में दो ही कदम आगे बढ़ा था कि एक मोटरसाइकिल लॉबी में आकर रुकी। सवार ने मोटरसाइकिल को स्टैंड पर खड़ा कर दिया था। अभी उसने मोटरसाइकिल के ताले में से चाबी निकालने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि टॉमी उसके सामने आ खड़ा हुआ। चाबी वहीं रहने दो, उसने आदेश दिया। क्यों? मोटरसाइकिल वाला एकदम सिर उठाकर बोला। टॉमी के हाथ में थमी रिवॉल्वर पर नज़र पड़ते ही उसके नेत्र भय और विस्मय से विस्फारित हो उठे। अगर चिल्लाए तो गोली मार दूँगा, टॉमी बोला। मोटरसाइकिल से अलग हो जाओ। लेकिन मोटरसाइकिल वाले का मस्तिष्क शायद स्थिति की गंभीरता को समझ पाने में असमर्थ था। वह रिवॉल्वर की परवाह किए बिना गला फाड़कर चिल्ला उठा, चोर चोर, बचाओ बचाओ! टॉमी के रिवॉल्वर ने दो बार आग उगली। दोनों गोलियाँ मोटरसाइकिल वाले के सीने में धंस गईं और वह वहीं मोटरसाइकिल पर ढेर हो गया। टॉमी ने बड़ी फुर्ती से उसके शरीर को मोटरसाइकिल से अलग ढकेला, रिवॉल्वर को जेब में रखा और मोटरसाइकिल को स्टार्ट करके उस पर बैठ गया। अगले ही क्षण वह बैंक की विपरीत दिशा में पूरी रफ्तार से मोटरसाइकिल भगाए लिए जा रहा था, लेकिन शायद मोटरसाइकिल वाले की आखिरी चिल्लाहट पुलिस के कानों तक पहुँच गई थी। पुलिस की जीप का सायरन एक बार फिर उसके कानों में बज उठा। टॉमी ने घूम कर देखा, पुलिस की जीप उससे केवल सौ गज के फासले पर थी और वह फासला भी कम होता जा रहा था। उसने मोटरसाइकिल की रफ्तार और तेज कर दी। पुलिस की जीप में से कोई रुक रुक कर गोलियाँ चला रहा था, लेकिन सौभाग्य से अभी तक वह स्वयं और मोटरसाइकिल दोनों ही गोलियों से सुरक्षित थे। टॉमी ने मोटरसाइकिल नगर से बाहर की ओर मोड़ दी। मोटरसाइकिल इतनी तेज़ी से भाग रही थी कि रास्ते में छोटा सा पत्थर भी आ जाता था तो वह कम से कम एक फुट उछल जाती थी और उसके हाथ से हैंडल छूटने को हो जाता था। पुलिस की जीप अब भी उसके पीछे थी। कई फायर उसके कानों के पास से होकर गुजर गए थे। वह अंधाधुंध मोटरसाइकिल भगाया जा रहा था। पुलिस की जीप और मोटरसाइकिल में फासला कम होता जा रहा था। टॉमी ने सामने देखा। वह उस स्थान पर पहुँच चुका था जहाँ सड़क लड़काक के जंगल में प्रविष्ट होती थी। टॉमी परेशान हो उठा। लड़काक के जंगल में पेड़ काटे जा रहे थे। जगह जगह कटे हुए पेड़ फैले हुए थे। मजदूर दिन में पेड़ यदि आधा भी काटा होता था तो शाम को उसे उसी स्थिति में छोड़कर चले जाते थे। वे रस्से बांधकर सड़क के अधिक समीप वाले पेड़ों का झुकाव सड़क से विपरीत दिशा की ओर रखते थे ताकि कोई पेड़ काट कर सड़क की ओर न गिरे। इतनी सावधानी के बाद भी कई कटे हुए पेड़ सड़क पर इस ढंग से पड़े थे कि आधे से अधिक सड़क ब्लॉक हो गई थी। टॉमी को जंगल के बीच में तेज़ी से मोटरसाइकिल चलाने में अपार कठिनाई का अनुभव हो रहा था। मोटरसाइकिल कई स्थानों पर टहनियों वगैरह से टकराकर उलटने से बची। जीप उसके समीप होती जा रही थी। जीप और मोटरसाइकिल में फासला इतना कम हो गया था कि अब तो जीप से हुआ कोई भी फायर उसकी ई लीला समाप्त कर सकता था। सख्त सर्दी में भी टॉमी के चेहरे पर पसीने के धारे बह निकले। जीप उससे केवल 25 गज दूर रह गई थी। टॉमी बहुत चाहते हुए भी मोटरसाइकिल की रफ्तार नहीं बढ़ा पाया। टॉमी, जीप से कोई चिल्लाया, रुक जाओ! लेकिन टॉमी ने घूम कर भी नहीं देखा। उसी समय एक फायर हुआ और गोली टॉमी की बाहों को छीलती हुई निकल गई। टॉमी के हाथ हैंडल पर थरथराने लगे। उसके पाँव का दबाव एक्सीलेटर पर फिर बढ़ गया। उसी समय एक अप्रत्याशित घटना घटी। टॉमी की मोटरसाइकिल एक स्थान से निकलते ही एक बहुत बड़ा पेड़, एक भारी टॉमी ने घूम कर देखा। पेड़ जीप और मोटरसाइकिल के बीच में गिरा था और बहुत संभालते संभालते भी जीप पेड़ से जा टकराई थी। टॉमी ने छुटकारे की एक गहरी सांस ली। बच गए, वह बड़बड़ाया। अब वह बड़ी बेफिक्री से मोटरसाइकिल चला रहा था। उसी समय एक फायर हुआ और बौखलाहट में टॉमी के हाथ से मोटरसाइकिल का हैंडल छूटते छूटते बचा। उसने पीछे घूमकर देखा, सड़क दूर तक सुनसान पड़ी थी। टॉमी फिर घबरा गया। पहले फायर के बाद दूसरा फायर हुआ और उसकी मोटरसाइकिल का पिछला पहिया बैठ गया। मोटरसाइकिल एक शराबी की तरह झूमने लगी। टॉमी ने बड़ी मुश्किल से मोटरसाइकिल को संभाला और फिर उसे सड़क के एक किनारे खड़ा कर दिया। पिछले टायर के चीथड़े उड़ गए थे। टॉमी ने रिवॉल्वर निकाल लिया और अंधकार में आँखें फाड़ फाड़ कर चारों ओर देखने लगा। ढलान पर उसे दो साए दिखाई दिए जो सड़क की ओर बढ़ रहे थे। टॉमी ने रिवॉल्वर उनकी ओर तान दिया और चिल्लाकर बोला, वहीं खड़े रहो वरना गोली मार दूँगा। साए ठिठक गए। कौन हो तुम लोग? टॉमी ने पूछा। उत्तर मिलने से पहले सड़क पर एकाएक प्रकाश फैल गया। विपरीत दिशा से एक कार आ रही थी और उसकी हेडलाइट की रोशनी सड़क पर फैल रही थी। टॉमी सड़क से एक ओर हटकर खड़ा हो गया। कार एकदम टॉमी के सामने आकर रुकी। टॉमी की उंगलियाँ रिवॉल्वर के हत्थे पर और सख्त हो गई। टॉमी ने देखा, ड्राइवर की सीट पर एक गुंडा सा लगने वाला आदमी बैठा था। पिछली सीट पर एक बेहद क्रूर चेहरे वाला लंबा चौड़ा बदसूरत सा आदमी बैठा था।
पिछली सीट वाले ने अपने स्थान से तनिक भी हिले बिना कार का द्वार खोला और फिर शांत स्वर से बोला, टॉमी मॉर्गन, रिवॉल्वर जेब में रख लो। टॉमी चौंक गया। रिवॉल्वर पर उसकी पकड़ और मज़बूत हो गई। तुम मुझे जानते हो? उसने संदिग्ध स्वर से पूछा। सवाल बाद में, रिवॉल्वर को कोट में रखो और कार में बैठ जाओ। तुम हो कौन? मैं काला चोर हूँ। फ़िलहाल तुम केवल इतना जान लो कि अगर मैंने और मेरे आदमी ने तुम्हारी सहायता नहीं की होती तो अभी तक या तो तुम पुलिस की गोलियों से छलनी होकर दम तोड़ रहे होते या फिर पुलिस के हाथों में आकर फांसी के फंदे की ओर अग्रसर हो रहे होते। तुमने मेरी तुमने मेरी क्या सहायता की है? तुम्हारा क्या ख्याल है बरखुरदार? पिछली सीट वाला व्यंग्यपूर्ण स्वर से बोला। वह पेड़ खुद ब खुद ही तुम्हारे और पुलिस की जीप के बीच में आ गिरा था। टॉमी कई क्षण सोचता रहा। फिर उसने रिवॉल्वर जेब में रखा और पिछली सीट पर उस आदमी के बगल में आ बैठा। ढलान पर खड़े दोनों साहेब भी नीचे उतर आए और कार से ड्राइवर के साथ आ बैठे। टॉमी ने देखा एक के हाथ में राइफल थी। ड्राइवर ने गाड़ी मोड़ी और उसे बैक करके वापस उसी ओर चल दिया जिधर से वह आया था। हम कहाँ जा रहे हैं? टॉमी ने पूछा। राजनगर ही जाएँगे लेकिन चक्कर काट कर। उत्तर मिला, यह सड़क तो उस पेड़ के कारण आगे से बंद हो गई है ना? लेकिन तुम हो कौन? टॉमी ने फिर पूछा। वह आदमी कई क्षण चुप रहा, फिर शांत स्वर से बोला, कभी जेबी का नाम सुना है? जेबी? जंग बहादुर? राजनगर का सबसे खतरनाक दादा? नगर में हुए आधे अपराधों में जिसका हाथ होता था, लेकिन फिर भी जिस पर पुलिस हाथ नहीं डाल पाती थी। टॉमी के चेहरे से सम्मान झलकने लगा। तुम, आप, वह हकलाया। हाँ, जेबी बोला। टॉमी, तुम बहादुर हो, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन तुम्हारे काम करने का तरीका बेहद गलत है। क्या गलती है उसमें? टॉमी झुंझला कर बोला। अकेला चना भाड़ नहीं भोड़ सकता बरकुरदार, जेबी बोला। तुम हमेशा हर काम अकेले करने की कोशिश करते हो और इसलिए दो बार जेल जा चुके हो। आप मेरे बारे में सब कुछ जानते हैं? टॉमी हैरान होकर बोला। जेबी क्या नहीं जानता? बैंक में डाका डालना भी एक आदमी का काम नहीं था और तुम खुद जानते हो कि तुम पुलिस के हाथों कुत्ते की मौत मरने से बाल बाल बचे हो। लेकिन टॉमी उत्तेजित होकर बोला, मैं बैंक के स्ट्रांग रूम तक पहुँच गया था। स्ट्रांग रूम की चाबी मेरे पास थी, बाकी केवल दो मिनट का काम था। फिर भी तुम सफल नहीं हो सके। टॉमी चुप हो गया, बात सच थी। आपने मेरी सहायता क्यों की? कुछ क्षण बाद उसने धीरे से पूछा। क्योंकि मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, जेबी बोला। तुम बहादुर हो, निडर हो, बेझिझक गोली चला सकते हो। एक काम ऐसा है जिसमें मुझे तुम्हारे जैसे आदमी के सहयोग की आवश्यकता है। क्या? कभी होटल ज्यूल बॉक्स का नाम सुना है? सुना है, देखा भी है। कुछ महीने पहले उस होटल की ऊपर की मंजिल पर एक जुआ घर हुआ करता था, जिसे माइक नाम का एक आदमी चलाया करता था। वह जुआ घर इतने गुप्त रूप से चलाया जाता था कि पुलिस तो क्या, स्वयं जुआ खेलने के लिए कई बार आए हुए लोगों को भी यह मालूम नहीं था कि वह जुआ घर ज्यूल बॉक्स की ऊपर की मंजिल पर है।
फिर माइक की हत्या हो गई थी और माइक का सारा बिज़नेस उसकी पत्नी कैरोल और पार्टनर रामपाल में बढ़ गया था। वह जुआ घर भी बंद कर दिया गया था। जुआ घर लगभग तीन महीने बंद रहने के बाद अब फिर चालू हो गया है। स्थान वही है, चलाने वाले लोग भी वही हैं, लेकिन इस बार जुआ घर खुलेआम चल रहा है। पुलिस जानती है लेकिन उसे बंद नहीं करती क्योंकि संचालक कमिश्नर तक को रिश्वत देते हैं। एक दो बार केवल दिखावे के लिए पुलिस ने वहाँ छापा मारा है और बाद में यह घोषित कर दिया गया कि वह केवल क्लब है, जुआ नहीं होता वहाँ। लेकिन ये सब आप मुझे क्यों बता रहे हैं? सुनते रहो, जेबी बोला। उस जुआ घर में मैनेजर के कमरे में एक सेफ़ है। उस सेफ़ में कुछ कागजात हैं, जिन्हें निकाल कर हमने एक आदमी को सौंप देना है। इस काम के बदले में वह पचास हज़ार रुपये देगा। बीस हज़ार रुपये एडवांस मिल चुके हैं, तीस हज़ार काम हो जाने के बाद मिलेंगे। और अगर उस सेफ़ में से हमें कोई धन मिलेगा तो वह हमारा होगा। उस आदमी को केवल कागज़ों में ही दिलचस्पी है। मुझे क्या मिलेगा? जेबी ने कठोर नेत्रों से टॉमी की ओर देखा और फिर बोला, अगर तुम जेबी की मित्रता को अपने लिए भारी लाभ की चीज़ नहीं समझते हो तो मैं तुम्हें लूट के माल में से हिस्सा और दस हज़ार रुपये दूँगा। टॉमी ने नेत्र झुका लिए और फिर बोला, I am sorry boss, परवाह मत करो, जेबी बोला, बाकी बात सुनो। इस काम में दिक्कत यह है कि दिन में इसे करने का सवाल ही नहीं पैदा होता और सारी रात वहाँ जुआरियों की भीड़ रहती है। मतलब यह है कि चोरी चोरी छिपे हो सकने वाला काम नहीं है। क्या मतलब? मतलब ये कि हमें जो कुछ करना है रिवॉल्वर के दम पर करना है, शायद कई हत्याएँ भी करनी पड़े, इसलिए मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। मेरे आदमी बेहिचक रिवॉल्वर इस्तेमाल नहीं कर सकते। चिंता मत करो बॉस, टॉमी लापरवाही दिखाता हुआ बोला। लेकिन वह आदमी कौन है जिसे हमने भी कागज़ सौंपने हैं? वह कोई विदेशी है, जेबी ने बताया। अधिक मैं कुछ नहीं जानता और अधिक जानने की हमें आवश्यकता भी नहीं है। हमें तो रुपए से मतलब होना चाहिए। बीस हज़ार रुपया हमें मिल चुका है, बाकी के तीस हज़ार मिल जाने के बाद ही हम वे कागजात उसे सौंपेंगे, ठीक है? ठीक है तो फिर मिलाओ हाथ। टॉमी ने बड़ी गर्मजोशी से अपना हाथ जेबी की ओर बढ़ा दिया। टॉमी ने पहली बार देखा कि जेबी के दाएँ हाथ की छोटी उंगली कटी हुई थी। ब्लास्ट का रिपोर्टर राजेश पुलिस हेडक्वार्टर में इंस्पेक्टर प्रभु दयाल के कमरे से बाहर निकला और बाहर कॉरिडोर में लगे पब्लिक टेलीफोन बूथ की ओर लपका। बूथ में घुसकर उसने द्वार भीतर से बंद कर लिया और बड़ी तेज़ी से ब्लास्ट के नंबर डायल कर दिए। हेलो हेलो, दूसरी ओर से उत्तर मिलते ही वह बोल पड़ा, रेणु, फॉरेन सिटी एडिटर से मिलाओ। हेलो, कुछ क्षण बाद दूसरी ओर से सिटी एडिटर का स्वर सुनाई दिया। राय, राजेश जल्दी से बोला, मैं राजेश बोल रहा हूँ। ब्लास्ट का इवनिंग एडिशन आउट होने में भी कितनी देर है? लगभग चालीस मिनट। क्यों? एक और खबर जा सकती है? बशर्ते कि बहुत महत्वपूर्ण हो। फ़िलहाल विशेष महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन उसके महत्वपूर्ण हो जाने की संभावना काफ़ी है। और दूसरी बात यह कि अभी ब्लास्ट के सिवाय ये समाचार किसी को मिला भी नहीं है। शुरू हो जाओ। राय का निर्णयपूर्ण स्वर सुनाई दिया। एक आदमी जो अपना नाम मुरारी लाल बताता है। शराब के नशे में कार चलाता पकड़ा गया है। उसकी आयु लगभग बयालीस वर्ष है। कार में उसके साथ एक लगभग छब्बीस वर्ष की बेहद सुंदर विदेशी लगने वाली लड़की भी थी, जिसने अपना नाम जूली बताया। जूली के कथानुसार गिरफ्तारी के दस मिनट पहले तक वह मुरारी लाल को नहीं जानती थी। मुरारी लाल उसी ओर जा रहा था जिधर जूली जाना चाहती थी। रिक्वेस्ट करने पर मुरारी लाल ने उस लिफ्ट, उसे लिफ्ट दे दी थी। मेहता रोड के चौराहे पर मुरारी लाल ने अपनी कार असावधानी से एक दूसरी कार से टकरा दी थी। किसी भी कार को कोई विशेष क्षति नहीं पहुँची थी और शायद मामला रफा दफ़ा भी हो जाता अगर ट्रैफ़िक पुलिस के सिपाही को यह संदेह ना हो गया होता कि मुरारी लाल शराब पीकर गाड़ी चला रहा है। सिपाही ने मुरारी लाल से प्रश्न पूछने आरंभ कर दिए। मुरारी लाल घबरा गया और फ़ौरन वहाँ से निकल भागने का इच्छुक दिखाई देने लगा। मुरारी लाल के पास नोट्सों से ठसाठस भरा हुआ बटुआ था। उसने सिपाही को रिश्वत देने की भी चेष्टा की। सिपाही और भी संदिग्ध हो उठा। सिपाही ने मुरारी लाल का चालान कर दिया। इस समय मुरारी लाल और जूली दोनों पुलिस हेडक्वार्टर में पुलिस इंस्पेक्टर प्रभुदयाल को मुरारी लाल से अधिक संदेह उसकी कार पर है। मुरारी लाल जो कार चला रहा था वह हरे रंग की एम्बेसडर थी और उसकी बॉडी ड्राइवर वाली साइड के द्वार के पास थोड़ी सी पिचकी हुई थी। पुलिस में पेट्रोल पंप पर दिन दहाड़े डाक जन डाकाजनी की दो रिपोर्ट लिखाई गई हैं। उन रिपोर्टों के अनुसार ऐसी हरे रंग की एम्बेसडर में एक औरत और एक आदमी दोपहर के समय, जबकि पेट्रोल पंप पर अधिक ग्राहक नहीं आते। पेट्रोल पंप के कर्मचारी को रिवॉल्वर दिखाकर सारा रुपया लूट कर ले गए थे। पुलिस ने इसी सिलसिले में मुरारी लाल और जूली को पुलिस हेडक्वार्टर में रोका हुआ है। इंस्पेक्टर प्रभु दयाल ने पेट्रोल पंप के कर्मचारी को मुरारी लाल और जूली की शिनाख्त के लिए बुलाया है। अगर पेट्रोल पंप के कर्मचारी उन दोनों में से किसी को डाकाजनी के सिलसिले में न पहचान सका तो मेरा ख्याल है प्रभु उन्हें छोड़ देगा, क्योंकि मुरारी लाल शराब पिए हुए ज़रूर था, लेकिन नशे में मदहोश नहीं था। वह पूरे होश में गाड़ी चला रहा था। वह छोटा सा ट्रैफ़िक एक्सीडेंट केवल संयोगवशी हो गया था। बस, राय ने पूछा। फ़िलहाल बस, राजेश बोला। लेकिन अगर 20-25 मिनट प्रतीक्षा कर सको तो समाचार पूरा कर दूँगा। तब तक पेट्रोल पंप का कर्मचारी यहाँ पहुँच जाएगा। ओके बॉय, राय बोला। मैं 20 मिनट प्रतीक्षा करूँगा, उसके बाद इतना ही समाचार प्रेस में दे दूँगा। लेकिन देख लो 20 से इक्कीसवां मिनट नहीं होना चाहिए। ओके। राजेश ने रिसीवर हुक पर लटकाया और टेलीफोन बूथ से बाहर निकल आया। वह वापस प्रभुदयाल के कमरे में लौट आया। मुरारी लाल और जूली परेशान मुद्रा में प्रभु के सामने मेज की दूसरी ओर बैठे हुए थे। प्रभु दयाल टेलीफोन पर किसी से बात कर रहा था। राजेश को देखकर उसने उसे एक कुर्सी पर बैठ जाने का संकेत किया। राजेश और प्रभु दयाल के बड़े अच्छे संबंध थे। इन अच्छे संबंधों की स्थापना में मुख्य कारण सुनील था। प्रभु दयाल केवल सुनील को यह दिखाने के लिए राजेश को लिफ्ट देता था कि उसकी मित्रता का किसी को कितना लाभ पहुँच सकता है। प्रभु दयाल ने रिसीवर रख दिया और फिर मुरारी लाल की ओर घूमकर गंभीर स्वर से बोला, देखो मिस्टर मुरारी लाल, तुम शायद पुलिस स्टेशन पर झूठ बोलने का मतलब नहीं समझते हो। तुम मैंने कोई झूठ नहीं बोला है, मुरारी लाल बोला। यह तुम्हारा लेटेस्ट झूठ है, प्रभुदयाल बोला। मिस्टर, तुम कदम कदम पर झूठ बोल रहे हो। तुमने अपना पता थर्टी टू हरनबी रोड बताया। मैंने अभी फ़ोन पर चेक किया है, बत्तीस हरनबी रोड पर कोई मुरारी लाल नहीं रहता। या तो तुम्हें, या तो तुमने पता गलत बताया या अपना नाम गलत बताया, या फिर दोनों। मुरारी लाल क्षण भर कसमसाया और फिर बोला, लेकिन इंस्पेक्टर साहब, मैंने ये कब कहा था कि मैं राजनगर की बत्तीस हरनबी रोड पर रहता हूँ? तो फिर मैं विशालगढ़ की हरनबी रोड की बात कर रहा था। तुम्हारा मतलब है कि विशालगढ़ में भी कोई हरनबी रोड है? प्रभु के स्वर में आश्चर्य का पुट था। हाँ, मैं अभी चेक करता हूँ, प्रभुदयाल रिसीवर उठाता हुआ बोला। राजनगर और विशालगढ़ में ट्रंक डायलिंग की सुविधा प्राप्त थी। प्रभुदयाल एक मिनट में अपना इच्छित संबंध स्थापित करने में सफल हो गया। हेलो, वह बोला, पुलिस हेडक्वार्टर विशालगढ़, मैं राजनगर से इंस्पेक्टर प्रभुदयाल बोल रहा हूँ। हमने यहाँ एक आदमी को पकड़ रखा है जिस पर शराब पीकर गाड़ी चलाने का और डकैती का आरोप है। वह कहता है वह बत्तीस हरनबी रोड विशालगढ़ में रहता है। अभी तक वह बहुत झूठ बोल चुका है, इसलिए हमें उस पर विश्वास नहीं। नाम नाम उसने मुरारी लाल बताया। आप फ़ौरन ये पता लगवाइए कि क्या मुरारी लाल नाम का कोई आदमी इस पते पर रहता है? जी हाँ, बहुत ज़रूरी है। जितनी जल्दी हो सके मुझे सूचना भिजवाइए। Thank you very much. Prabhu Dayal ने रिसीवर रख दिया और मुरारी लाल की ओर घूमकर बोला, अगर इस बार भी तुम्हारा बयान झूठा सिद्ध हुआ तो मैं बिना कोई दूसरा सवाल किए तुम्हें हवालात में डाल दूंगा। मुरारी लाल ने भारी बेचैनी का प्रदर्शन करते हुए कुर्सी पर पहलू बदला। कई क्षण चुप्पी रही, चुप्पी छाई रही। प्रभु दयाल बार बार टेलीफोन को यूं घूर रहा था जैसे इस प्रकार घूरने से ही घंटी बज उठेगी। उसी समय घंटी घनघना उठी। प्रभु दयाल ने झपट कर फोन उठा लिया। प्रभु दयाल कई क्षण फोन सुनता रहा, फिर उसने रिसीवर रख दिया। तुमने फिर झूठ बोला, वह मुरारी लाल को घूरता हुआ बोला। अब क्या हो गया है? मुरारी लाल दबे स्वर से बोला। तुम्हारा नाम मुरारी लाल नहीं है, प्रभु एक एक शब्द पर जोर देता हुआ बोला। तुम्हारा नाम उमाशंकर चोपड़ा है। मुरारी लाल कहे जाने वाला आदमी बेहद नर्वस हो उठा। तुमने कैसे पता लगाया? उसने पूछा। तुम्हारी एम्बेसडर कार की सहायता से। यह कार तुमने राजनगर से ही किराए पर ली है। ऑटोमोबाइल एजेंसी में तुमने अपना नाम उमाशंकर चोपड़ा लिखवाया है। एजेंसी के मैनेजर ने बताया कि तुमने यह सिद्ध करने के लिए कि तुम वास्तव में विशालगढ़ के उमाशंकर चोपड़ा हो, उसे कोई कागजात और विशालगढ़ के किसी क्लब का मेंबरशिप कार्ड भी दिखाया था। मैं कुछ क्षण सोचता रहा और फिर गहरी सांस लेकर बोला, ऑल राइट, अब छुपाने से कोई लाभ नहीं है। मैं विशालगढ़ का उमाशंकर चोपड़ा हूँ। तुम ये तीसरा नाम बता रहे हो? प्रभुदयाल व्यंग्यपूर्ण स्वर से बोला। अगली बार शायद तुम ये कहोगे कि तुम जवाहरलाल नेहरू हो। मैं सच कह रहा हूँ, मैं उमाशंकर चोपड़ा हूँ। विश्वास ना हो तो ये देखो। उस आदमी ने अपनी जेब से पर्स निकाला और उसमें से अपना ड्राइविंग लाइसेंस और विशालगढ़ के सिटी क्लब का मेंबरशिप कार्ड दिखाकर प्रभुदयाल के सामने रख दिया। उसी समय फ़ोन की घंटी फिर घनघना उठी। हेलो, प्रभुदयाल रिसीवर उठाकर बोला, क्या बत्तीस हरनबी रोड विशालगढ़ में कोई मुरारी लाल नहीं रहता? अच्छा, विशालगढ़ के किसी उमाशंकर चोपड़ा के विषय में आपको जानते हैं? जानते हैं आप? विशालगढ़ में वो बहुत मशहूर आदमी। अच्छा, बड़ी अजीब बात है।
क्या? वह सिटी क्लब का प्रेसिडेंट है? एक बैंक का डायरेक्टर है? अच्छा। सरकार का बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्टर है। इस साल विशालगढ़ से पार्लियामेंट की मेंबरशिप के लिए इलेक्शन लड़ रहा है। करोड़पति है। कमाल है साहब जी। जी जी नहीं, अभी उन पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया गया है। उन्हें केवल क्वेश्चनिंग के लिए हेडक्वार्टर में रोका हुआ है। हमें उनकी कार के कारण एक डकैती के केस का संदेह हो गया था। जी हाँ भारी गलती हो गई मालूम होती है। हमें अफसोस है। Okay, thanks for cooperation. Prabhu Dayal ने रिसीवर रख दिया। उस आदमी के प्रति उसका व्यवहार एकदम बदल गया। आपने पहले ही क्यों नहीं बता दिया कि आप कौन हैं? प्रभु दयाल बोला। उसके स्वर में सम्मान का पुट था और अब वह उस आदमी को तुम के स्थान पर आप कहकर संबोधित कर रहा था। मेरे से गलती ही ऐसी हो गई थी, वह आदमी बोला। मैं इस साल पार्लियामेंट का इलेक्शन लड़ रहा हूँ। अगर ये बात प्रकट हो जाती कि मैं शराब के नशे में एक्सीडेंट कर बैठा हूँ और जिस समय वह पुलिस द्वारा पकड़ा गया था उस समय मेरी कार में एक सुंदर युवती भी थी तो मेरी भारी बदनामी होने की संभावना थी। आप जानते ही हैं कि अखबार वाले ऐसी बातों को कैसे नमक मिर्च लगाकर छापते हैं। मेरे इलेक्शन के प्रोग्राम पर इस बात का काफ़ी प्रभाव पड़ सकता था। आपने अपना पता ठीक बताया था, प्रभुदयाल ने पूछा। बिल्कुल ठीक बताया था। केवल इतना अंतर है कि बत्तीस हरनबी रोड विशालगढ़ में कोई मुरारी लाल नहीं, उमाशंकर चोपड़ा रहता है। मेरा ऑफिस नेशनल बैंक बिल्डिंग की तीसरी मंजिल पर है। मैं, जैसा कि आप जान ही चुके हैं, नेशनल बैंक का डायरेक्टर हूँ। प्रतिरक्षा मंत्रालय का मैं बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्टर हूँ। अभी पिछले साल मैंने उनको सौ जीपें सप्लाई की हैं। और कुछ पूछना चाहते हैं आप? प्रभु दयाल चुपचाप उंगलियों से मेज़ थपथपाता रहा। उसी समय राजेश ने जल्दी से अपनी डायरी में से एक पृष्ठ फाड़ा और उस पर लिख दिया, प्रभु दयाल, भगवान के लिए से पाँच मिनट और यहीं रोके रखो, प्लीज़। उसने कागज़ प्रभुदयाल के सामने सरका दिया। प्रभुदयाल ने कागज़ पढ़ा और फिर उसे मोड़कर रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। ओके, प्रभु राजेश से बोला। थैंक यू, राजेश बोला और एकदम कुर्सी से उठकर बाहर की ओर लपका। प्रभुदयाल के कमरे से बाहर निकलते ही वह एक आदमी से टकरा गया। राजेश ने देखा वह उनके प्रतिद्वंदी पेपर क्रॉनिकल का रिपोर्टर ललित था। उसके कंधे पर कैमरा लटक रहा था। ऐसी जल्दी क्या है प्यारे? वह राजेश से बोला। कुछ नहीं, बस यूं ही ललित, मैं तुमसे फिर बात करूंगा। और राजेश उसे वहीं छोड़कर भागा। ललित हैरानी से उसे देखता रह गया। कॉरिडोर में लगे पब्लिक टेलीफोन बूथ में आकर राजेश ने द्वार भीतर से बंद किया। उसने एक झटके उसने एक झटके से रिसीवर हुक से उठाया और बड़ी फुर्ती से ब्लास्ट के नंबर डायल कर दिए। हेलो हेलो हेलो। संबंध स्थापित होते ही उसने कॉइन बॉक्स में सिक्के डाले और उत्तेजित स्वर में बोला, रेणु, फ़ौरन रॉय से कनेक्ट कर दो। हेलो रॉय, मैं राजेश बोल रहा हूँ। अभी बीस मिनट नहीं हुए, आधा मिनट बाकी है। वह मुरारी लाल वाले मामले में नई बात पता लगी है। उसका नाम मुरारी लाल नहीं है, वह नेशनल बैंक का डायरेक्टर है और इस बार विशालगढ़ से एमपी के लिए इलेक्शन लड़ रहा है। वह सिटी क्लब का प्रेसिडेंट भी है। कहने का तात्पर्य यह है कि वह विशालगढ़ के गिने चुने वीआईपी में से एक है। उसके साथ जो लड़की पकड़ी गई थी उसके विषय में वह अब भी यही कहता है कि वह उसे नहीं जानता, उसने तो केवल उसे लिफ्ट दी थी।
इस मामले में इतने बड़े आदमी के संबंधित होने से न्यूज़ में कलर पैदा हो जाएगा। इंस्पेक्टर प्रभुदयाल इस केस की तफ्तीश कर रहा है। अब से पहले वह उस आदमी से बहुत सख्ती से पेश आ रहा था, लेकिन जब से उसे यह पता लगा है कि वह इतना बड़ा आदमी है, प्रभुदयाल मक्खन की तरह पिघला जा रहा है। मेरा अपना ख्याल यह है कि वो उसे अधिक से अधिक दस मिनट के बाद छोड़ देगा, लेकिन अभी तक उस पर कोई इल्ज़ाम तो लगाई गई, लगाया नहीं गया था। नहीं, इस बात की कोई संभावना नहीं है। वह उमाशंकर चोपड़ा ही है। उसने अपना ड्राइविंग लाइसेंस दिखाया है, सिटी क्लब का मेंबरशिप कार्ड दिखाया है, बैंक की चेकबुक दिखाई है, अपने जीवन बीमे की किश्त की रसीद दिखाई है और इससे अधिक किसी दूसरे शहर में कोई आदमी क्या सबूत दे सकता है? अगर तुम उसके कथन की सत्यता को और चेक करना चाहते हो तो विशालगढ़ में उसकी पत्नी को फ़ोन करके पूछो कि आजकल उसका पति कहाँ है। हाँ उसके घर का पता है बत्तीस हरनबी रोड, विशालगढ़। ओके। और दूसरी बात यह कि क्रॉनिकल का रिपोर्टर ललित भी यहीं घूम रहा है। अधिक से अधिक आधे घंटे में उसे ये समाचार मिल जाएगा, इसलिए okay okay, I am disconnecting. Rajesh receiver hook पर लटकाकर बाहर निकल आया। बूथ के बाहर ललित खड़ा था और संदिग्ध नेत्रों से उसे घूर रहा था। हेलो, राजेश बेफिक्री से बोला। अब उसे कोई जल्दी नहीं थी। किस्सा क्या है? ललित ने पूछा। कुछ नहीं बेटा क्रॉनिकल, राजेश ने उत्तर दिया। ज़रा एक लौंडिया को फ़ोन कर रहा था कि आज शाम मैं उसके साथ फ़िल्म देखने नहीं जा सकूँगा। अच्छा? ललित अविश्वासपूर्ण स्वर से बोला। हाँ ओके बाय। राजेश बिना ललित की ओर दोबारा देखे पैंट की जेब में हाथ ठूसे सीटी बजाता हुआ सड़क की ओर चल दिया। कुछ कदम चलने के बाद उसने घूम कर देखा। ललित कॉरिडोर में प्रभुदयाल के कमरे की ओर भागा जा रहा था। अगले दिन राजेश बहुत खुश था। उमाशंकर से संबंधित समाचार केवल ब्लास्ट में ही छपा था। अखबार की हेडलाइन एक बार फिर उसके दिमाग में घूम गई। विशालगढ़ का प्रमुख उद्योगपति, नेशनल बैंक का डायरेक्टर, सिटी क्लब का प्रेसिडेंट, आगामी आम चुनावों में लोकसभा का उम्मीदवार एक ऐसी लड़की के साथ जिसे स्वयं उसके अपने कथानुसार उसने कभी नहीं देखा था। राजनगर में शराब पीकर गाड़ी चलाने के अपराध में गिरफ़्तार। उसके बहुत कोशिश करने के बाद भी पुलिस की नज़रों से यह तथ्य छुपा नहीं रह सका कि वह विशालगढ़ का उमाशंकर चोपड़ा है। मिसेस चोपड़ा ने ब्लास्ट के प्रतिनिधि के साथ टेलीफोन पर हुई बातों में इस बात की पुष्टि की है कि उनके पति उमाशंकर चोपड़ा आजकल किसी विशेष कारणवश राजनगर आए हुए हैं। उस समय एक चपरासी राजेश के सामने आ खड़ा हुआ। क्या है बे? राजेश ने डपट कर पूछा। उसे वह चपरासी बहुत बुरा लगता था। सुनील साहब बुला रहे हैं, चपरासी बोला। अच्छा। उन्होंने आपको अभी बुलाया, अगले हफ़्ते नहीं, चपरासी व्यंग्यपूर्ण स्वर से बोला। अबे जाता है शतुरमुख की वाला या दुए एक हाथ? राजेश क्रोधित होकर बोला। चपरासी चेहरे पर ढिठाई भरी मुस्कुराहट ये वहाँ से हट गया। राजेश सुनील के केबिन में पहुँच गया। सुनील के सामने लगभग चालीस वर्ष का एक आदमी बैठा हुआ था। वह शानदार काला सूट पहने हुआ था और उसके चेहरे से कठोरता टपक रही थी। एक कुर्सी पर गंभीर मुद्रा बनाए हुए सिटी एडिटर राय बैठा होता।
सुनील ने खोजपूर्ण दृष्टि राजेश पर डाली और फिर गंभीर स्वर से बोला, बैठो राजेश। राजेश बैठ गया। इन साहब को जानते हो? सुनील काले सूट वाले की ओर संकेत करता हुआ बोला। राजेश ने एक बार फिर उस आदमी को देखा और बोला, मैंने आज से पहले कभी नहीं देखा इन्हें। ये कार्ड देखो ज़रा। सुनील ने उसके और सुनहरे शब्दों में छपा एक कार्ड बढ़ा दिया। राजेश ने देखा कार्ड पर लिखा था, Umashankar Chopra, thirty two Harnabi road, Vishalgarh. आप उमाशंकर चोपड़ा के प्रतिनिधि हैं? राजेश ने शानदार सूट वाले की ओर मुड़कर पूछा। मैं, उसने बर्फ़ से ठंडे स्वर से उत्तर दिया, उमाशंकर चोपड़ा हूँ। राजेश जैसे आसमान से गिरा। क्या? वह हैरान होकर बोला। मैं उमाशंकर चोपड़ा हूँ, उसने दोहराया। असंभव, राजेश संभल कर बोला। आप उमाशंकर चोपड़ा नहीं हो सकते। आपकी आयु और कद काठ तो वैसा ही है, लेकिन आपकी और उमाशंकर की सूरत में ज़मीन और आसमान का अंतर है। वो तो बरखुरदार, वह राजेश की बात काट कर बोला, मैं ही विशालगढ़ का उमाशंकर चोपड़ा हूँ। इसका सबूत मैं मिस्टर रॉय और मिस्टर मिस्टर रॉय और मिस्टर सुनील को पहले ही दे चुका हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं reporter Ki hatya के अगले भाग में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।